नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से स्वागत है आपी के YouTube चैनल पर दोस्तों काफी लोग मेरे को मेल करके पूछ रहे थे और कमेंट बॉक्स में भी जैसा कि आप सभी देख भी रहे हैं कि काफी लोग यह पूछ रहे थे कि इवी जो पॉलिसी है यानि कि सबसीडी देने की जो पॉलिसी है यह उत्तर प्रदेश में है कि नहीं तो दोस्तों यूपी में आगर जो लोग रहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी ये गुड नियूज है कि क्योंकि यूपी में रहने वाले लोगों के लिए उत्तर प्रदे तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले करना चाहूंगा कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लिजेगा क्योंकि इसी तरीके की इन्फर्मेटिव वीडियो में आपके इस चैनल पर टाइम टू टाइम लेकर के आता रहता हूं तो अभी स्टेट्स अपने अपने लेवल पर पूरा बैस्ट कर रही है ताकि इवी को एंकरेज किया जा सके प्रमोट किया जा सके और जादे से जादा लोग पेट्रोल और डीजल के वाहनों को ना खरीद करके इलेक्ट्रिक पर शिफ्ट हो जाए तो इसी के चलते अब उत् पिर काफी अच्छा खासा डिस्काउंट देना शुरू कर दिया है यानि की सब्सीडी देनी शुरू कर दिये तो इसमें कुछ टंस कुछ रखी है उत्तरप्रदेश गवर्मेंट ने जो की मैं इस बारे में पूरी डीटेल के साथ आपको बताऊंगा तो सबसे पहले यह ज जादे से जादा लोग EV vehicles करीदे इन कंपेर ओफ पेट्रोल डीजल वेहिकल के दूसरा जादे से जादा लोग EV बनाएं मतलब manufacturing plants जादा से जादा उत्तरप्रदेश में स्थापित हों जो की electric vehicle बनाती है अगर वो उत्तरप्रदेश में प्लांट लगाती है तो उनके लिए एक special subsidy दी जा रही है, साथ ही साथ EV के जो charging stations है, अगर आप लोग उत्तरप्रदेश के निवासी हैं और आप उत्तरप्रदेश में आपके पास अच्छी खासी जगए है, जो की अच्छी locality में स्थित है, यानि की road के आसपास है, किनारे है, highway के किनारे है, तो ऐसे में आप EV charging station भी लगा सकते हैं, जिसमें सरकार पूरा सयोग करेगी और काफी अच्छी subsidy भी देगी आपको EV charging station लगाने के लिए, तो यह हो गई 3D policy, जिसमें की तीन चीजों के उपर focus किया गया, अब हम जानते हैं कि कितने कितनी discount, कितनी subsidy दी जा रही है, टू विलर पर, ट्री विलर प खरीदते हैं, तो इसमें इन्होंने ये condition रखी है, जो पहले 2,002,002 विलर विकेंगे, उस पर 5,000 रुपे flat discount दिया जाएगा, flat subsidy दी जाएगी, UP government की तरफ से, जो भी पहले 2,002,002 विलर विकेंगे, इस policy के आने के बाद, उस पर 5,000 रुपे सरकार subsidy देगी, इसी तरीके स कार पर भी जो पहली 25,000 फोर विलर विकेंगी, पहली 25,000 कारे विकेंगी, इस policy के आने के बाद, उस पर flat एक लाख रुपे का subsidy दिया जाएगा, UP government की तरफ से, तो ये subsidy तो मिली रही है, और साथी साथ और चीजों पर भी सरकार जो है, वेव आफ दे रही है, amount का, तो देख देना पड़ेगा, और इसी के साथ एक condition और उत्तरप्रदेस government ने जोड़ी है, कि अगर आपका वेहिकल उत्तरप्रदेस में ही बना है, यानि कि जो आपकी वेहिकल बनाने वाली company है, उसका जो प्लांट है, UP में ही बना है, तो जो policy implement हुई है, वो 5 साल तक जो भी वेहिकल खरीदेगा, चाए वो 2-wheeler हो, 3-wheeler हो, या 4-wheeler हो, उसको 5 साल तक ये benefit मिलेंगे, यानि कि road tax में और registration में छूट मिलेगी, और साथ ही साथ अगर आप UP में रहते हैं, और आप अपना commercial वेहिकल खरीदना चाते हैं, इलेक्रिक वेहिकल जैसे कि logistic के लिए, transportation के लिए, आजक condition रखी है, UP government ने कि जो electric वेहिकल होंगे, जो commercial वेहिकल होंगे, तो सुरू के 1000 जो वेहिकल होंगे, electric वेहिकल पर जो maximum discount होगा, वो 1 लाख रुपे तक होगा, मतलब 10% ऐसा नहीं कि अगर आपकी गाड़ी 15 लाख रुपे की तो 10% सीधा-सीधा आपका हो जाता 1.5 लाख रु रिलेटेड, electric वेहिकल से रिलेटेड तो उस पर भी capitalized subsidy दी जाएगी, यानि कि पुंजी का subsidy पुंजी का छूट दी जाएगी, उत्तरपरदेश सरकार की तरफ से, और तो और इसमें बतायागा कि अगर 1500 करोड रुपे कोई उत्तरपरदेश स्टेट में लगा रहा है, electric vehicle ब खरीटते हैं, electric vehicle खरीटते हैं, तो उस पर किस हिसाब से आपको यूपे सरकार subsidy देगी, तो आशा करता हूँ, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा हो, तो एक लाइक कर दीजेगा जरूर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत लाइकन प्रेस कर लिजेगा, और अगर आपको इस वीडियो से रेलेटेट अभी भी कोई डाउट रहे गया, तो आप कमेंट बॉक्स में वो डाउट अपना पूछ सकते हैं, मैं आपका कोशिश करूँगा कि जादा से जादा और जल्दी से जल्दी उसका reply देने का, तो दोस्तों जल्दी मिलूँगा अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, शुरक्षित रहें, शुरक्षित चलें